आप सभी का स्वागत है हमारे इस चैनल पर, the Himalayan study YouTube channel पर। और इस वीडियो में आज हम चर्चा करेंगे लेखपाल परीक्षा प्रारूप पर और कितने कितने क्वेश्चन पूछे जाएंगे इस परीक्षा में। और जो लोग नए हों हमारे इस चैनल पर, वह सब्सक्राइब कर लें हमारे इस चैनल को और बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि आपको इसी प्रकार की ऑथेंटिक जानकारियाँ मिलते रहें। और इसी चैनल के माध्यम से सरकारी नौकरियों के संबंध में महत्वपूर्ण जानकारियाँ दी जाती हैं। तो इसमें हम आपके लिए महत्वपूर्ण जानकारी ये लेकर आए हैं कि काफ़ी अभ्यर्थी ये पूछ रहे थे कि लेखपाल भर्ती का परीक्षा प्रारूप क्या होगा। तो देखिए, आपको हम बता दें कि 2014 में लेखपाल भर्ती निकली थी और ये परीक्षा आपकी 2015 के आसपास कराई गई थी, जो कि इसी पैटर्न पर कराई गई थी, जो कि आपके सामने ये जो सिलेबस हमने लिखा है कि सामान्य अध्ययन के 25 क्वेश्चन और गणित के 25 क्वेश्चन और ग्रामीण परिवेश के 25 क्वेश्चन और हिंदी के 25 क्वेश्चन पूछे गए थे। लगभग इसी प्रारूप पर आपकी 2021 में जो कि एक विज्ञापन आएगा लेखपाल भर्ती का, इसी प्रारूप पर आपकी परीक्षा का आयोजन हो सकता है। लेकिन ये मान के चलिए, इसमें बस थोड़ा सा अगर बदलाव होता है तो एक आध परसेंट का बदलाव होगा, नहीं तो यही पैटर्न आपकी परीक्षा में अपनाया जाएगा। और कुछ अभ्यर्थी ये कह रहे हैं कि क्या इस परीक्षा में इंग्लिश पूछी जाएगी, तो आपको हम बता दें कि अभी ऐसी कोई सूचना नहीं है कि इसके पेपर में इंग्लिश पूछी जाएगी। और कुछ अभ्यर्थी ने ये कहा है कि क्या इस परीक्षा में कंप्यूटर के क्वेश्चन अलग से पूछे जाएंगे। अभी ऐसा कोई डिसाइड नहीं हुआ है, जो कि जानकारी हमें मिल पाई है। लेकिन आप ये मान के चलिए कि ये जो परीक्षा है आपकी, ये आपके सामने हमने जो पैटर्न लिखा है इसी पैटर्न पर आधारित होगी आपकी परीक्षा। अगर कंप्यूटर के क्वेश्चन आते हैं तो ये आपके चार पांच क्वेश्चन आपके सामान्य ज्ञान में पूछे जा सकते हैं। और सामान्य ज्ञान में आपकी हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटिकल और आपका जो है इकोनॉमिक्स, करंट अफेयर्स से संबंधित क्वेश्चन पूछे जाएंगे। लेकिन इसमें जो पोर्शन है आपका ग्रामीण परिवेश का, इसमें आपके क्वेश्चन थोड़े से अलग टाइप के पूछे आते हैं। जैसे ग्रामीण क्षेत्रों के लिए उत्तर प्रदेश ने कौन-कौन सी योजनाएं शुरू की हैं और केंद्र सरकार ने कौन-कौन सी ग्रामीण क्षेत्रों में और जनजातीय क्षेत्रों में योजनाएं चला रखी हैं। और इसमें जो है मीटर, फीट, गज से संबंधित क्वेश्चन पूछे जाते हैं।
और जो भी करंट में चल रहा है आपका ग्रामीण परिवेश का और जो ओल्ड पॉइंट है इसके, वो पूछे आते हैं इस परीक्षा में। और हिंदी में तो आपकी संधि, समास, रचनाएं, अलंकार, रस और संज्ञा, सर्वनाम, ये सब आपके पूछे आते हैं। और गणित में आपको पता ही है कि जो जनरल मैथ होती है उसी टाइप की आपकी मैथ इसमें परीक्षा में पूछी जाती है। तो ये मान के चलिए आपकी इसी पैटर्न पे, यानी कि 100 क्वेश्चन के आधार पर आपकी परीक्षा का आयोजन 2021 में, यानी कि जो आपका विज्ञापन आएगा वह इसी आधार पर हो सकता है। और इसी को मान के अपनी आप लोग तैयारी करें और इस मैटर में ना पड़ें कि इसमें संस्कृत के क्वेश्चन आएंगे या कोई अन्य, कोई कह रहा है कि कंप्यूटर के क्वेश्चन आएंगे, ऐसा कुछ नहीं है, अभी कोई ऐसी जानकारी नहीं है। बस इतना मान के चलिए कि यही आपके सभी पैटर्न है जो हमने आपके सामने लिखा है, यानी कि पच्चीस पच्चीस क्वेश्चन का डिवाइडेशन जो किया गया है यही प्रारूप आपका अपनाया जाएगा। और इसमें जो है आप लोग अभी से तैयारी कर लें, क्योंकि ऐसे अभ्यर्थी जिनका स्कोर अच्छा आया है, जिनका परसेंटाइल अच्छा है अभ्यर्थियों का, तो अपनी तैयारी आप लोग करते रहें, क्योंकि आपको हो सकता है ज़्यादा समय ना मिले परीक्षा में, क्योंकि कुछ इस समय पता नहीं कभी भी आपका जो है नोटिस जारी हो सकता है यूपी ट्रिपल एस सी की ओर से। और जैसी कोई पैट के संबंध में हमें जानकारी मिलेगी कितनी कट ऑफ गई है, कहाँ तक के अभ्यर्थी इस परीक्षा में शामिल होंगे, तो आपको इसी चैनल के माध्यम से जानकारी दे देंगे हम। यानी कि जैसे कोई इनकी कट ऑफ निर्धारित होती है कि मान लीजिए कोई कहते हैं कि 60 परसेंटाइल तक के अभ्यर्थी इस परीक्षा में शामिल हो जाएंगे और जिनके यानी कि 60 परसेंटाइल से ऊपर हैं अंक, और जैसी कोई जानकारी हमें मिलेगी तो इसी चैनल के माध्यम से हम आपको सूचना दे देंगे। तो ये वीडियो आपको कैसी लगी आप लोग हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, ताकि हम इसी प्रकार की नई नई अपडेट आपको इसी चैनल के माध्यम से वीडियो बनाकर प्रोवाइड कराते रहेंगे। तो देखते रहिए आप लोग हमारा channel The Himalayan Study YouTube channel. धन्यवाद।